सड़कों की एक जाल मैंने बिछाया है विधानसभा सिसवा में। आज़ादी के पचहत्तर वर्ष और मेरा उसमें से साढ़े चार वर्ष घटा दीजिए तो विकास शून्य था। और सिसवा को प्रमुख जितनी सड़कें हैं सब सात मीटर की चौड़ी बनी और बहुत अच्छी सड़क बनी है। आप Maharajganj से ठूठीबारी चले जाइए, चाय पीते हुए गाड़ी में जाइए और चाय का एक भी बूंद वो आपके कपड़े पर नहीं गिरेगा। आप कप्तानगंज से आप बाया सिसवा निचलो लोग ठूठीबारी पे जाइए तो आपका चाय एक भी बूंद आपके गाड़ी में अगर पी रहे हैं तो नहीं गिरेगा। आप जितनी सड़कें देखेंगे, चाहे हमारी अभी आप पुरैना मार्ग देखिए, पुरैना से बहुआर सीधे जोड़ रही है, जिसको हम बार बार कहते हैं माननीय पूजनीय योगी आदित्यनाथ से कि इस सड़क को मुसहर सम्मान सड़क के नाम से अंकित करिए, ताकि यहाँ चलने वाले सबसे ज़्यादा गरीब हैं और गरीबों के नाम पर अगर हम लोग ऐसा काम करते हैं तो लोगों का एक समझ बनेगी कि अंतिम व्यक्ति के नाम पर भी पूजनीय योगी आदित्यनाथ जी सड़क का नामांकन किया है। जितनी हमारी लिंक रोड है, चाहे वो ठूठीबारी से अगर आप देखें भारत की सीमा पर जो ठूठीबारी है, वहाँ हमने दो बड़ी महत्वपूर्ण बाईपास और सड़क बनाया और उस दुल्हन की तरह मेरी ठूठीबारी सजी हुई है।
कोई भी कार्य सिसवा विधानसभा के अंतर्गत संपादन हुआ है तो विधान विधायक जी का बिना सहभागिता के, बिना उनके अंश का कोई भी काम प्रतिपादित नहीं हुआ है। यह आम जनमानस जानती है, सरकारी तंत्र भी सहभागीदार है, साथ ही सरकार भी माननीय मुख्यमंत्री योगी जी भी जानते हैं और भाजपा के कार्यकर्ता भी जानती है। साथ ही साथ सिसवा विधानसभा के चारों तरफ जो जन समस्याओं की जाल फैला हुआ है, अभी बाढ़ से प्रभावित नेपाल की सीमाओं से जुड़ा हुआ क्षेत्र था और मुख्य मार्गों के अलावा ग्रामीण सड़कों में भी कहीं जाइए एक एक फुट के गड्ढे हैं और वहाँ कोई भी सामान्य वाहन नहीं जा सकता। बीमार होने पर विद्यालय बीमारी की अवस्था में हॉस्पिटल जाना हो तो रास्ते में ही मौत हो जाती है। तमाम ऐसी दुर्व्यवस्थाएं हैं। अगर माननीय विधायक जी जनता की भावनाओं के सम्मान करते तो सिसवा नगर से जुड़ी हुई सिंदुरिया मार्ग है और ये ब्लॉक मार्ग होते हुए ये तमाम ऐसे मार्ग हैं जो भी मेन मार्ग से जुड़ी हुई मार्ग हैं, सब अस्त व्यस्त और इस रूप में है कि वहाँ वाहनों को ले जाना असंभव सा हो गया है।
शिक्षा के क्षेत्र में हमने अमूक चूक परिवर्तन किया है। आज़ादी के पचहत्तरवां साल है और हम जब विधायक बने थे तो बहत्तर साल थी, तो हमने यहाँ अभी तक सिसवा विधानसभा में आपको जान के तजुब होगा कि कोई राजकीय इंटर कॉलेज नहीं था। स्टेट हमेशा मालिक होता था। वो शिक्षा के क्षेत्र में हमारे महान जनता को, गरीबों को वो कभी नहीं चाहता था ये होशियार बने, ये पढ़ लिख लें, ये आगे जाएं, आगे चलें, आगे कमाएं, अच्छा काम करें। तो मैंने शिक्षा पर बहुत जोर दिया है। हमने राजकीय इंटर कॉलेज स्वीकृत कराई और राजकीय डिग्री कॉलेज भी स्वीकृत है, जो सिसवा में बनने की तैयारी है अभी जो है उसका पैसा रिलीज होने जा रहा, बट स्वीकृत हो गया। एक सोहागी बरवा में हमने कॉलेज बनवाया, एक बहुत ही अच्छा कॉलेज का एक शुरुआत किया है। कायाकल्प योजना में अगर आप देखें तो बहुत बड़े पैमाने पर सोलह सौ विद्यालयों का जीर्णोद्धार हमने सिसवा के जो ज़िले में तो सोलह सौ विद्यालय हैं प्राइमरी स्कूल, लेकिन सिसवा में अगर हम देखें सिसवा विधानसभा में कि लगभग साढ़े तीन सौ चार सौ हमारे प्राइमरी स्कूल हैं, उनमें हमने कायाकल्प योजना के तहत बड़े पैमाने पर काम कराया है।
शिक्षा क्षेत्र में हाँ विकास हुआ है, वह विकास किया है कि शिक्षा के जो केंद्र हैं, जो सरकारी केंद्र हैं, वहाँ निरंकुश निरंकुशता इस स्तर तक बढ़ी है कि अध्यापक आते जाते रहे या नहीं रहते रहे। माननीय विधायक जी को सुविधा शुल्क मंथली उनको तय कर दीजिए। उनके सरकारी जो शिक्षक अधिकारी थे उनके माध्यम से सब कुछ सिस्टम तय करते रहे। और आपको बता दें, विकास उस पैसे का उन्होंने किया है स्वयं का विद्यालय संस्थापित करके, स्वयं का अपना आवास स्थापित करके, स्वयं के कम से कम जो है दो तीन दर्जन जमीनों का पंजीकरण पंजीकरण पंजीकृत करा करके स्वयं का विकास उन्होंने किया है। और सम्मानित सिसवा की जनमानस का शोषण दोहन करने के अलावा उनकी भावनाओं का जो अपमान किया है, यह निश्चित तौर पर भगवान भी ना माफ़ नहीं करेगा। मैं अवश्य कहता हूं कि चूँकि शोषण के अलावा इन्होंने कुछ भी नहीं किया है।
और हम स्वास्थ्य के बारे में आप पूछ रहे थे, स्वास्थ्य में आप देखिए हमने दो सी एस सी बनवा के तैयार कर दिया और एक ठूठी बारी, एक सोहगी बरवा। सोहगी बरवा इस समाज का और इस देश का अंतिम गांव है। उतनी लाचारी, भूखमरी, गरीबी आपको देखना अगर है भारत में तो वहाँ चलना पड़ेगा, क्योंकि हम पहले जाते हैं कुशीनगर, फिर हम आते हैं बिहार में, फिर वहाँ से आते हैं नेपाल में, तब आते हैं यूपी में, तब सोहगी बरवा पड़ता है। बहुत कठिन ज़िंदगी वहाँ का जीना है। अभी हमने बाढ़ आपदा प्रबंधन के तहत वहाँ जो हमारी सरकार ने खाद्यान्न की स्वीकृति किया उसको मैं बांटने गया था। चार हज़ार पैकेट सोहगी बरवा में हमने राशन बंटवाया। पचास किलो विभिन्न तरह के मटेरियल उसमें थे और वहाँ बांटने का काम किया। अंतिम व्यक्ति, अंतिम चेहरा, अंतिम लोग वही हैं, वही एक मिसाल है भारत और नेपाल सीमा का।
काम वह हुआ है कि जनमानस याद रखेगी। कोरोना काल में कोई भी ऐसी जगह सिसवा विधानसभा में नहीं थी जहां कोरोना के मरीजों का इलाज हो सके। हॉस्पिटल को इन्होंने इस तरह से विकसित किया, वहाँ स्टाफ नहीं है, दवा नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है। माननीय विधायक जी बता दें किस हॉस्पिटल में सिसवा में विधानसभा में स्थापित है जहां वेंटिलेटर था और ऑक्सीजन प्रचुर मात्रा में थी और दवा थी। यहाँ के लोगों ने सहनशीलता से स्वयं क्वारंटाइन होकर के स्वयं अपनी व्यवस्थाओं से समाजसेवी लोगों ने, तमाम संस्थाओं ने मिलकर के अपनी लड़ाई खुद लड़ी है। माननीय विधायक जी की भूमिका सिर्फ अगर कोई सप्लाई आपूर्ति दवा की आई या हॉस्पिटल से कोई मरीज आया या तमाम चीज़ें आई, सिर्फ दोहन शोषण के मामले में सहभागीदार हुए हैं। बाकी जनता के लिए कोई भी स्वास्थ्य सेवाएं यहाँ वर्तमान में उपलब्ध नहीं कराई गई।